नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम रिव्यू करेंगे noida के residential sector 63 A का। तो आइए सबसे पहले हम इस सेक्टर के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो जियोग्राफिकली अगर हम देखें तो दिल्ली से एन एच ट्वेंटी फोर से आते हैं तो लेफ़्ट में इंदिरापुरम है और राइट में noida. Noida का sector 63 और इंदिरापुरम जहां पर ख़त्म हो जाता है, हिंडन नदी आ जाती है। हिंडन नदी से पहले लेफ़्ट साइड में जाकर अंडरपास आता है, वहां से यू टर्न लेकर वापस एन एच ट्वेंटी फोर पर आकर लेफ़्ट लेकर छिजारसी की तरफ चलना है। करीब एक किलोमीटर आगे चलने के बाद राइट में noida का sector 63 है और रोड के लेफ़्ट में sector 63 A है। इस सेक्टर में जाने के लिए छिजारसी जहां ख़त्म होगा उस तिराहे से सर्विस लेन पर जाना होगा और हम पहुंच जाएंगे sector 63 A. Noida के रेजिडेंशियल सेक्टर में ये सेक्टर ट्रायंगल के रूप में बना हुआ है। इस सेक्टर के एक तरफ एफ एन जी रोड या sector 63 है, ये आप कह सकते हैं, और बाकी दो तरफ बहलोलपुर गांव और इस गांव की और छिजारसी की ज़मीन पर बसी हुई बस्ती है। तो दोस्तों अब हम इस सेक्टर की लोकेशन के बारे में एक बार बात कर लेते हैं कि इसकी लोकेशन कैसी है। तो दोस्तों हम बात करते हैं इस सेक्टर की लोकेशन की। इस सेक्टर की लोकेशन बहुत ही अच्छी है। sector 63 से बिल्कुल लगा हुआ है, बस एक रोड क्रॉस करना है जो एफ एन जी रोड है। एन एच ट्वेंटी फोर से बहुत पास है, महज एक किलोमीटर दूरी पर है और मेट्रो sector 63 में है जो 2.5 किलोमीटर मतलब 2.5 किलोमीटर की दूरी पर है। और छिजारसी पर मेट्रो स्टेशन का काम चल रहा है। जब ये स्टेशन बन जाएगा तो मेट्रो स्टेशन सिर्फ एक किलोमीटर की दूरी पर रह जाएगा। गाजियाबाद यहाँ से शुरू हो जाता है और तो गाजियाबाद भी पास हो गया। noida और ग्रेटर noida जाना हो तो एफ एन जी से लगा ये सेक्टर है, तो बस कुछ ही मिनट्स में आप ग्रेटर noida पहुंच सकते हैं, इसलिए इस सेक्टर की लोकेशन अच्छी है। अब अगर हम बात करें इस सेक्टर की कनेक्टिविटी के बारे में, तो कनेक्टिविटी के मामले में भी ये सेक्टर काफ़ी अच्छा है। कनेक्टिविटी की अगर देखें तो इस सेक्टर की कनेक्टिविटी बहुत ही अच्छी है। सिर्फ पाँच मिनट में एन एच ट्वेंटी फोर पहुँच सकते हैं, दस मिनट में metro station, Ghaziabad railway station सात किलोमीटर दूरी पर है और गाज़ियाबाद बस अड्डा तेरह किलोमीटर दूर है और निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन इक्कीस किलोमीटर दूर है, सराय काले खां I S B T इक्कीस किलोमीटर दूर है, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन उनतीस किलोमीटर दूर है और दिल्ली आईएसबीटी 25.5 किलोमीटर दूर है और एफएनजी से लगा हुआ है ये सेक्टर, इसलिए कनेक्टिविटी की कोई दिक्कत ही नहीं है। यहाँ पर आपको हर चीज़ की सुविधा उपलब्ध हो जाएगी ट्रांसपोर्टेशन के नाम के लिए। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि इस सेक्टर में आखिर फीचर्स क्या-क्या हैं, क्या फीचर्स इस सेक्टर में हैं जिससे कि आपको लगे कि वाकई में ये सेक्टर में आपको प्लॉट लेना या यहाँ पर रहना आपके लिए अच्छा रहेगा। तो सबसे पहले इस, इसकी अगर हम फीचर्स को देखें तो पहली जो फीचर्स है, इसकी कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। मेट्रो स्टेशन से महज एक किलोमीटर दूर ही रह जाएगा ये, जब sector 63 के बाद छिजारसी में मेट्रो स्टेशन इसका बन जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इंडस्ट्रियल sector 63, 64, 65, 66, 58, 59 बहुत पास हैं। जो लोग यहाँ जॉब या बिजनेस करते हैं उनके लिए ये सेक्टर रहने के लिए बहुत ही अच्छा है। आगे अगर हम देखें तो ये पूरा सेक्टर पूरी तरह से सिक्योर है क्योंकि इसके चारों तरफ बाउंड्री वॉल है और तीन एंट्री और एग्जिट हैं, इसलिए ये पूरी तरह से हम ये नहीं है कि हाँ कोई भी आए इसकी एंट्री एग्जिट की कोई दिक्कत ही ना हो। इसकी एक सीमा है, एक बाउंड्री है, इसलिए ये सेक्टर को आप सेफ कह सकते हैं। आगे अगर हम देखें तो इस सेक्टर में तीन पार्क हैं और एक मंदिर है। नेक्स्ट, इस सेक्टर में छोटा साइज भी उपलब्ध है, जैसे कि 40 मीटर, सबसे छोटा साइज है 40 मीटर, तो 40 मीटर से लेकर के चार सौ पचास मीटर तक के प्लॉट साइज यहाँ पर हैं जो आपको मिल सकते हैं। तो साइजेस की भी कोई ऐसी मारामारी नहीं है कि छोटा नहीं है या बड़ा नहीं है, छोटे भी हैं बड़े भी हैं, हर साइज के flats plots यहाँ पर उपलब्ध हैं। इसमें एक स्टिल्ट और तीन मंजिल यानी कि टोटल चार मंजिल आप बना सकते हैं, बनाना अथॉरिटी की तरफ से यहाँ पे अलाउ है। तो आपको एफ ए आर जो मिलती है वो चार मंजिल की यहाँ पर एफ ए आर है जो अथॉरिटी की तरफ से परमिटेड है। आगे अगर हम देखें तो इस सेक्टर में पूरी तरह से डेवलपमेंट हो चुका है, पूरी तरह से डेवलप्ड सेक्टर है। इसमें lights, road, sewer, street lights सभी सभी सुविधाएं उपलब्ध हैं। यहाँ प्लॉट लेने के बाद आप तुरंत रह सकते हैं, आपको ये वेट करने की ज़रूरत नहीं है कि एक जगह रहने के लिए आपको जिन चीज़ों की ज़रूरत हो, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं जो आपको वहाँ पे रहने के लायक बनाती हैं उस सेक्टर को, वो सभी चीज़ें अवेलेबल हैं। आगे अगर हम देखें तो इसका फीचर्स नेक्स्ट है कि इस सेक्टर की ऑक्यूपेंसी की बात करें तो अभी लगभग थर्टी परसेंट ऑक्यूपाइड है और बहुत ही ज़बरदस्त स्पीड में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, जो आप मेरी इस वीडियो में भी देख सकते हैं। हर गली में बनते हुए घर आपको दिखेंगे। कोई भी ऐसी गली नहीं होगी जहाँ पर काम नहीं चल रहा है, जिससे महज दो से छः महीने के अंदर ये ऑक्यूपेंसी साठ से सत्तर परसेंट तक होने वाली है। तो इसलिए ऑक्यूपेंसी के मामले में आप ये कह सकते हैं कि ये सेक्टर आपको खाली खाली नहीं दिखेगा, पास पड़ोस में लोग आपको दिखेंगे और आपका सोशल लाइफ बहुत ही अच्छा यहाँ पर होगा। नेक्स्ट अगर हम देखें तो प्राइस रेंज के बारे में कि यहाँ का प्राइस, तो अगर इसकी बात करें तो प्राइस की बहुत ही वाजिब है। यहाँ का पचास हज़ार रुपये से लेकर के अस्सी हज़ार रुपये तक प्रति वर्ग मीटर का रेट है, जो डेवलपमेंट और लोकेशन के हिसाब से अगर आप देखें और कनेक्टिविटी के हिसाब से तो बहुत ही अच्छा रेट है। इससे आगे अगर आप इधर उधर देखते हैं जो कि एन एच ट्वेंटी फोर से कनेक्टिविटी के मामले में थोड़ी सी दिक्कत भी हो सकती है, उन सेक्टर्स में भी इतना रेट चल रहा है, तो उससे तो बेहतर यही हो सकता है। अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो ग्रीन बेल्ट, जैसा कि सभी जानते हैं कि गौतम बुद्ध नगर में ग्रीन बेल्ट अनिवार्य है, तो ये सेक्टर ट्रायंगल शेप में है, तो तीनों साइड ग्रीन बेल्ट है जो एक रेजिडेंशियल सेक्टर को ऑक्सीजन और सुंदरता दोनों ही प्रदान करती है। नेक्स्ट अगर हम देखें तो जन सुविधाएं, पब्लिक कन्वीनियंट, जन सुविधाओं की अगर हम बात करें तो चार चीज़ें बहुत महत्व रखती हैं। नंबर वन ट्रांसपोर्टेशन, जो कि मेट्रो, बस, शेयरिंग ऑटो सभी उपलब्ध हैं यहाँ पर आपके आने और जाने की सुविधाओं के लिए। नेक्स्ट अगर हम देखें इसी में जन सुविधाओं में तो मार्केट, तो मार्केट जो कि छिजारसी रोड की मार्केट वॉक इन डिस्टेंस पर है, जहां सभी ज़रूरत की चीज़ें आपको मिल सकती हैं और यहां पर वीकली बाज़ार भी लगते हैं और हर रोज़ यहां पर एक तरह से हम कहें कि बाज़ार लगता रहता है, जहां पर आपको सब्जी और डेली की कोई भी चीज़ें चाहिए हो, तरोताज़ा सब्जियां भी यहां पर मिल जाती हैं। तीसरा है स्कूल, जो कि दो से पाँच किलोमीटर की रेडियस में बहुत हैं, जो noida sector 63, इंदिरापुरम, विजयनगर में बहुत हैं। आगे अगर हम देखें इसी पॉइंट में तो मेडिकल, चौथी जो फैसिलिटी है वो है मेडिकल फैसिलिटी। चौथा जो बहुत महत्वपूर्ण है वो है मेडिकल फैसिलिटी, जो वॉक इन डिस्टेंस पर है। एक हॉस्पिटल है जो शुरू में है और एक सेक्टर के एंड में है बहलोलपुर गांव में, और एक एन एच ट्वेंटी फोर पर है, बाकी इंदिरापुरम में है, noida सेक्टर सिक्सटी टू में बहुत ही फेमस हॉस्पिटल अवेलेबल है, जहां पर आपको हर सुविधा, हर बीमारी के लिए इलाज मिल जाएगा और बहुत ही वेल नोन हॉस्पिटल है। मैं हॉस्पिटल का नाम नहीं लूँगा। तो ये सारी फैसिलिटीज़ या फीचर्स हमने देखे कि इस सेक्टर में रहने के, plots लेने के, investment करने के या रहने के लिए क्या-क्या फीचर्स हैं, क्या-क्या फ़ायदे आपको रहेंगे इस सेक्टर में plots लेने के या यहाँ पर रहने के लिए।
अब जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि सिक्के के हमेशा दो पहलू होते हैं, एक अच्छा और बुरा। तो वैसे ही हर चीज़ के दो पहलू होते हैं। तो अब हम इसके दूसरे पहलू के बारे में बात करेंगे कि आखिर दूसरा पहलू अगर हम देखें तो इसके माइनस पॉइंट क्या हैं या इस सेक्टर की कमियां या खामियां क्या-क्या हैं। तो अब हम बात करते हैं इस सेक्टर की उन खामियों के बारे में। तो सबसे पहली जो खामी है वो ये है कि एन एच ट्वेंटी फोर से ये सेक्टर महज एक किलोमीटर दूर है, मगर इस एक किलोमीटर के रास्ते में ज़्यादातर ट्रैफिक जाम मिलता है, क्योंकि ये छजारसी की मार्केट का एरिया है जहां पर गाड़ियां खड़ी रहती हैं, जिसकी वजह से रास्ता बहुत कम बचता है और नतीजा ये होता है कि जाम के रूप में आपको वो दिखेगा और उस जाम की वजह से ये पाँच मिनट का रास्ता आपका दस से पंद्रह या बीस मिनट का भी हो सकता है, जो सिर्फ और सिर्फ एक किलोमीटर का है। सही मायने में जो एफ एन जी का इस सेक्टर से अगर हम देखें आगे noida की तरफ जाने के लिए, तो इतनी दूरी महज एक से दो मिनट में तय की जा सकती है, जो इस सेक्टर से एन एच ट्वेंटी फोर की दूरी है। नेक्स्ट अगर हम इसका माइनस पॉइंट देखते हैं तो सेक्टर की बाउंड्री वॉल बिल्कुल है, लेकिन उस बाउंड्री वॉल की जो हाइट है वो महज चार फीट ऊंची है, जिसे कोई भी कूद कर आ या जा सकता है। और उस बाउंड्री के ऊपर कुछ ऐसी कटीले वायर्स की जो फेंसिंग वगैरह कर देते हैं ताकि कोई भी कूदने में तकलीफ़ महसूस करे, या कुछ और ऐसी कटीली चीज़ें लगा देना जो ऊपर होती हैं बाउंड्री वॉल के, वो यहाँ पर कोई भी चीज़ उपयोग में नहीं लाई गई है, जिसकी वजह से अगर हम बात करें तो चौदह, पंद्रह या बारह साल का कोई बच्चा भी इस बाउंड्री को कूद करके आ सकता है और जा सकता है। तो इसकी सिक्योरिटी बाउंड्री की वजह से तो बिल्कुल ज़ीरो है। बाउंड्री की वजह से आप इसको सिर्फ कुत्ते या बिल्ली के लिए कह सकते हैं कि ये बाउंड्री है। आगे अगर हम देखें तो इसका जो माइनस पॉइंट है वो ग्रीन बेल्ट की अगर हम बात करें तो एफ एन जी रोड पर तो रेड पेड़ पौधे हैं, परंतु बाकी दोनों साइड में सिर्फ खाली जगह है, पेड़ पौधे नहीं लगे हैं, जो आपको इस वीडियो में भी दिख जाएंगे, देखें अगर आप ध्यान दें तो। पूरे सेक्टर में तीन पार्क हैं जो बहुत ही कम हैं इस सेक्टर के एरिया के हिसाब से, और ये सेक्टर एक लंबाई में बना हुआ है, चौड़ाई इसकी कम है और लंबाई ज़्यादा है। तो इतनी लंबी दूरी होने के बाद तीन पार्क होना, इसका मतलब ये कि एक पार्क में जाने के लिए बच्चे को काफ़ी दूरी तय करनी पड़ेगी उस पार्क में जाने के लिए। और दो पार्क तो फिर भी ठीक हैं, मगर एक पार्क तो इतना छोटा है जिसे तिकोना पार्क कहते हैं। लगता है कि अथॉरिटी ने पार्क के नाम पर एक मजाक सा कर दिया है।
नेक्स्ट है दोस्तों, एन एच ट्वेंटी फोर से जब इस सेक्टर की तरफ चलेंगे तो छजारसी गांव, उसके बाद सेक्टर के दो तरफ नई बस्ती, जिसकी वजह से जेंट्री सेक्टर के अकॉर्डिंग नहीं मिलेगी। सेक्टर से जैसे ही आप बाहर निकलते हैं जेंट्री अलग ही मिलेगी आपको। तो ये जेंट्री का इशू आपको थोड़ा सा फील आएगा जब आप यहाँ पे रहने आएंगे। इस सेक्टर की सबसे बड़ी खामी जो है वो ये है कि ये किसान कोटे के सेक्टर है। अथॉरिटी जो किसानों से ज़मीन एक्वायर करती है और उसके बदले में पाँच परसेंट प्लॉट देती है, उस ज़मीन के रेशियो में जो ज़मीन उस किसान की होती है उस किसान से वो अथॉरिटी एक्वायर करती है। जैसे सपोज अगर किसी का सौ मीटर का प्लॉट है तो उसको पाँच मीटर का प्लॉट दे दिया जाएगा जो उसकी सौ मीटर की ज़मीन थी उसके बदले में। तो वो पूरा प्लॉट पूरे परिवार के लिए दिया जाता है। मतलब ये कि अगर पिताजी के नाम में खेत था तो पिताजी के नाम में ही वो प्लॉट अलॉट होगा। मतलब ये कि अगर कल को ये प्लॉट आप खरीद लेते हैं तो इस परिवार के उन पिताजी के जितने भी बच्चे होंगे, चाहे वो बेटे हों चाहे बेटियां हों, वो कोई भी सदस्य इस प्लॉट के लिए कोई ना कोई ऑब्जेक्शन उठा सकता है। ये इसकी एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, कोई भी ऑब्जेक्शन उठा सकता है। इसलिए इन plots को लेना बहुत रिस्की होता है, ये सोच समझ के ही प्लॉट लें। किसान कोटे के plots को मार्केट में ये बोला जाता है कि 50% रेजिडेंशियल है और 50% कमर्शियल यूज कर सकते हैं, जो बिल्कुल गलत है। ये एक मिथ है जो मार्केट में फैल रखी है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये हंड्रेड परसेंट रेजिडेंशियल होता है, पेपर पर कमर्शियल नहीं, सिर्फ रेजिडेंशियल लिखा होता है। इसलिए कभी भी ऐसे झांसे में ना आए अगर कोई कहे कि इस प्लॉट पर आप 50% रेजिडेंशियल और 50% कमर्शियल यूज कर सकते हैं। ये चीज़ आप अपनी मर्ज़ी से तो कहीं पर भी कर सकते हैं, यहाँ पर ही नहीं, लेकिन पेपर में ये चीज़ कहीं पर भी मेंशन नहीं है। तो आप ये सोच कर ना लें कि ये कमर्शियल सेक्टर है या आप 50% यहाँ पर एज ए कमर्शियल यूज कर सकते हैं और इसकी अथॉरिटी ने या सरकार की तरफ से कोई भी आपको सहूलियत या सुविधा दी हुई है, ये बिल्कुल भी नहीं है। ये टोटली लीगली ये रेजिडेंशियल है। नेक्स्ट है दोस्तों कि noida लीज होल्ड है, जिसकी वजह से इसकी एक कमी है कि आप एक प्लॉट को फ्लोर्स के हिसाब से नहीं बेच सकते हैं। एक प्लॉट एक प्लॉट पर जितने भी फ्लोर हैं सबका मालिक एक ही हो सकता है, उसको कोई दूसरे व्यक्ति को आप नहीं बेच सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर स्टिल्ट में पार्किंग और तीन मंजिल पर आप अपना घर बना सकते हैं। तीन मंजिल पर आप तीन फ्लोर्स के रूप में बना सकते हैं, तो वो तीनों फ्लोर्स को आप अलग-अलग लोगों को बेच नहीं सकते हैं। ये पूरे noida का प्रॉब्लम है, पूरे noida में यही कंसेप्ट है, इसका ही नहीं पूरे noida में। तो आप इससे भली भांति परिचित भी होंगे, तो इस चीज़ को भी आप माइंड में मेकअप करके चलें जब ये plots खरीदने के लिए अगर आप घर से निकलते हैं। तो दोस्तों ये सारी खामियां देख ली आपने इस सेक्टर की। कंक्लूजन की अगर हम बात करें कि आखिर एज ए रिजल्ट अगर हम देखें तो कंक्लूजन ये है कि सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी तरह से अच्छाई बुराई भी हैं। आप लोग अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपने विवेक से डिसीजन लें कि आपके लिए ये सेक्टर कैसा रहेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट्स करें और शेयर करें। अगर आप अपडेट वीडियो देखना चाहते हैं मेरी तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, आपको अपडेट्स वीडियो आती रहेंगी। और घंटा बजाना बिल्कुल भी ना भूलें। जैसे आप सब्सक्राइब करें तो घंटा ज़रूर बजा, बजा दें ताकि आपको मेरी नई वीडियो की इंटीमेशन मिलती रहे। Thank you, thank you for watching my video, thank you very much.